हेलो फ्रेंड्स, चीन की स्मार्टफोन निर्माता कंपनी हुआई अल भारत में अपना नया हैंड सेट Y9 Prime 2019 लॉंच करेगी इसके लिए e-commerce website Amazon पर एक dedicated page बना दिया गया है यहाँ पर notify में लिखा हुआ है इससे यह संकित मिल रहे हैं कि फोन को exclusively Amazon पर उपलब्ड करवाया जाएगा यह फोन पॉप अप सेल्फी कैमरा और ट्रिपल रियर कैमरा सेट अप से लेस होगा इसके अलावा भी फोन की कई दमदार फीचर्स के साथ पेश के जाने की संभावना है हुआई Y9 Prime 2019 की संभावित कीमत इस फोन को फिलहाल चिली, साथी अरब और केन्या में उपलब्ड कराए गया है भारत में इसकी कीमत तकरीबन 16,000 रुपे के आसपास हो सकती है इसी कीमत के आधार पर फोन की टक्कर DLMI X, OPPO K3 Pro, Redmi K20 से होगी इसे Midnight Black, Emerald, Green और Sapphire Blue color variants में पेश किये जाने की उमीद है हुआई Y9 Prime 2019 के संभावित फीचर्स है इस फोन में 6.59 इंच का Full HD Plus डिस्पले दिये जाने की उमीद है इसमें LCD पैनल का इस्तमाल किया जाएगा वही फोन के Front Panel में नोच नहीं होगी यह फोन Kirin 710 प्रोसेसर और 4GB RAM से लेसो सकता है साथ ही 128GB की इंटर्नल स्टोरेज भी दी जाने की उमीद है जिसे 512GB तक के Micro SD कार्ड के जरीए बढ़ाया जा सकेगा फोन को पावर देने के लिए 4000MH की बैटरी दी जाएगी कैमरा सेगमेंट की बात करें तो इसमें 16MP का पॉप अफ सेलफी कैमरा दिये जाने की उमीद है साथ ही triple camera setup मौदूद होगा इसका primary camera 16MP का होगा जो ultra wide angle के साथ आएगा वही इस phone में camera centric features भी उपलब्द कराए गए हैं जिसमें art scene में real time image optimization शामिल है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसाना है तो इससे like करें, share करें और comment करें हमारे चैनल हिंदी ज्यान टैक वान को subscribe करें और घंटी बटन को दमाना बिल्कुल भी ना भूले धन्यवाद friends, thank you for watching जै भारत, वंदे मात्रम, जै हिंड